Hello everyone, myself Rakhi Shriwas और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं चैप्टर नंबर सिक्स जो है time. Okay, now let's we start.
Okay students, आज हम चैप्टर सिक्स टाइम में मिनट, our, day, week और months एंड year के बारे में पढ़ेंगे। ओके, तो मैं आपको बताती हूँ। आपने क्लॉक्स तो पढ़ ली है। ओके, क्लॉक्स में आपने नीडल्स देखी थी, मिनट की, आवर की, और एक नीडल और होती है जो होती है सेकंड की, जो जल्दी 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 चलती है। ओके, सेकंड की होती है। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ। देखिए, वन मिनट, वन मिनट किसके इक्वल होता है? सिक्सटी सेकेंड्स के। ओके, जो आपका वन मिनट होता है वो उसमें सिक्सटी सेकेंड्स होते हैं। Clear? One minute equal to sixty seconds. ये जो मैं आपको पढ़ा रही हूँ, ओके, जो भी मैं आपको बता रही हूँ, ये आपको एग्ज़ाम में as a fill in the blanks भी आ सकता है और एज अ मैचिंग भी आ सकता है, तो इसको आप अच्छे से समझना। ओके, देखिए, one minute equal to sixty seconds. Okay, sixty seconds जो आप काउंटिंग करते हैं ना, one two three four five, तो ऐसे आप सिक्सटी तक काउंट करेंगे तो सिक्सटी सेकेंड्स होते हैं आपके। ओके, तो वन मिनट होता है आपका सिक्सटी सेकेंड्स के। आप जो क्लॉक की जो नीडल होती है जो सबसे जल्दी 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 चलती है, आप उसको देखेंगे ध्यान से और काउंट करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये सेकंड की ही नीडल है। ओके, आपकी हर एक काउंटिंग पर वो मूवमेंट करती है। ओके, तो वन मिनट आपको याद रखना है, one minute equal to sixty seconds. आपके वन मिनट में सिक्सटी सेकेंड्स होते हैं। क्लियर? फिर है next one hour. One hour जो होता है आपका, उसमें होते हैं सिक्सटी Minutes. ओके, आप वन आवर को कैसे समझेंगे? जैसे आप स्टडी के लिए बैठे टू ओ क्लॉक, दो बजे आप स्टडी के लिए बैठे और आपको टाइम हो गया थ्री ओ क्लॉक का। ओके, आप दो बजे से बैठे और तीन बजे तक आपने स्टडी की, मीन्स हो गया वन आवर। और वन आवर में कितने Minutes होते हैं? सिक्सटी Minutes. तो आपने कितने टाइम स्टडी की? सिक्सटी Minutes तक। ओके, क्लियर? तो वन आवर इक्वल टू होता है सिक्सटी Minutes. क्लियर? अब नेक्स्ट है वन day, जो आप एक पूरा दिन और रात पूरा होता है ना, वो होता है आपका ट्वेंटी फोर आवर्स का, पूरे ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं। ठीक है, वैसे इसको वन day ही बोला जाता है, one day equal to twenty four hours. Okay, आप रात के बारह बजे से पूरा देखिए तो दोबारा रात के बारह बजे तक। ठीक है, ये होता है one day equals to twenty four hours. Okay, उसमें दिन और रात पूरा आता है, पर उसे वन day हम बोलते हैं। One day equal to twenty four hours. Clear? हमारे जो क्लॉक होते हैं, ओके, उसमें वन से लेके ट्वेल्व तक नंबर्स होते हैं। क्लियर? और ये होता है आपका one day equal to twenty four hours. Clear है? अब नेक्स्ट देखिए, यहाँ पे होता है वन week. वन week जो आपके होते हैं ना, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, ये सेवन डेज होते हैं। उस सेवन डेज को हम कहते हैं one week. Means one week आपका इक्वल होता है seven days. Clear? One week आपका, वन week में कितने डेज होते हैं आपसे पूछ लेंगे, सेवन डेज। क्लियर? अब नेक्स्ट है वन मंथ। आपके months आपको पता है, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर एंड दिसंबर, ये months होते हैं आपके। तो वन मंथ में आपको मिलेंगे थर्टी डेज या थर्टी वन डेज, या तो थर्टी डेज होते हैं या थर्टी वन डेज होते हैं। बट जो सेकेंड मंथ होता है year का, फरवरी, उसमें ट्वेंटी एट या ट्वेंटी नाइन डेज होते हैं। क्लियर है? ओके, आपको ये आपका जो होता है हैंड, इस पे जो अप एंड डाउन पार्ट्स होते हैं, इससे भी आप months के डेज काउंट कर सकते हैं। जैसे जनवरी, ये जो भी अप पार्ट्स होगा उठा हुआ, ओके, ये देखिए इस तरह से उठा हुआ पार्ट्स होगा, उसको आप थर्टी वन डेज काउंट करना, और जो नीचे का डाउन पार्ट्स होगा उसे थर्टी डेज काउंट करना। ओके, बस इसमें फेब्रुअरी जो रहती है ट्वेंटी एट या ट्वेंटी नाइन डेज की होती है, तो ये एक्सेप्शन है। ओके, फेब्रुअरी सिर्फ। तो देखिए जनवरी आपको पता चल जाएगा ऊपर है, उठे हुए पार्ट पर है, तो ये क्या होता है आपका थर्टी वन डेज। फरवरी तो आपको पता ही है ट्वेंटी एट या ट्वेंटी नाइन डेज की होती है। फिर मार्च, ओके, थर्टी वन डेज का, अप्रैल थर्टी डेज, ठीक है।
फिर नेक्स्ट है मई, मई आपका थर्टी वन डेज। जून, जून आपका thirty days. जुलाई थर्टी वन डेज। फिर क्लियर, जुलाई आपका थर्टी वन डेज। फिर यहीं से वापस से स्टार्ट करना, जुलाई के बाद अगस्त, अगस्त भी आपका थर्टी वन डेज का ही होगा। फिर सितंबर thirty days, October thirty one days, November thirty days and last December thirty one days. Okay, इस तरह से आपको करना है। क्लियर, तो आपको पता चल जाएगा वन मंथ में आपके थर्टी डेज और थर्टी वन डेज हो सकते हैं। क्लियर, अब नेक्स्ट है वन year, आपका जो पूरा एक साल होता है उसमें मैंने अभी आपको बताया कितने months होते हैं, ट्वेल्व months होते हैं, जनवरी से लगा के दिसंबर तक। ओके, इस तरह से। और एक चीज़ और, वन year में अगर हम बात करें कि डेज़ कितने होते हैं तो टोटल होते हैं three sixty five days, three hundred sixty five days. अगर लीप year हुआ तो एक दिन इसमें ज़्यादा होता है, three hundred sixty six days होते हैं। क्लियर, वैसे वन year में three hundred sixty five days होते हैं। क्लियर है, तो ये मैंने आपको बता दिया minute, hour, day, week, month, year, इन सब का। क्लियर, अब ये सब आपको अपने मैथ्स के नोटबुक में भी राइट डाउन कर लेना है। क्लियर, ओके। अब आपको मैं करवा रही हूँ यहाँ पर, ये तो आपको लर्न करना ही है। क्लियर, ये मैं आपको होमवर्क में दे रही हूँ कि ये आपको लर्न करना है। ओके, लर्न करना है। उसके अलावा आपको मैं आपको दे रही हूँ यहाँ पे होमवर्क में और भी चीज़ कि आपको जो संडे मंडे होते हैं वीक्स day, ठीक है, weeks day name write down करना है। ओके, मैं यहाँ पे वैसे राइट डाउन कर देती हूँ one by one, seven days. Monday से स्टार्ट करते हैं हम, M O N D A Y, Monday. Okay, फिर सेकंड है Tuesday, T U E S D A Y, Tuesday. Okay, next है ट्यूसडे के आफ्टर कौन सा day आता है, Monday, Tuesday, Wednesday, Wednesday. Okay, clear. फिर नेक्स्ट है फिर थर्सडे, Thursday. Okay, T H T H U R S D A Y, Thursday. फिर नेक्स्ट है Friday, F R I D A Y, Friday. फिर next sixth day Saturday, Saturday, S A T U R D A Y, Saturday. Clear. फिर नेक्स्ट है seventh day of the week Sunday, S U N D A Y, Sunday. ये आपको कंप्लीट करना है। Okay, weeks day name Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and last में संडे। ओके, ये आपको एग्ज़ाम में कैसे पूछ सकते हैं? आपको ऐसा आएगा, what day come after Monday, तो आपको बताना है Tuesday. Okay, next what day और which day comes before Wednesday, तो आपको बताना है ट्यूसडे। इस तरह से क्वेश्चन बन सकते हैं। ओके, तो आपको ये सब स्पेलिंग्स प्रिपेयर कर लेनी है। क्लियर स्टूडेंट्स? ओके, तो ये आपको अच्छे से आपके नोटबुक में राइट डाउन करना है और इनकी स्पेलिंग आपको लर्न कर लेनी है। Okay, clear? Okay, thank you.